जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। आज हम लोग gk gs का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आए हैं और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट होगा। तो चलिए देर न करते हुए हम शुरू करते हैं। आपका पहला प्रश्न है, किस नदी घाटी को भारत का रूर कहा जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है। ए में है नील नदी घाटी, बी में है नर्मदा नदी घाटी, सी में है दामोदर नदी घाटी और डी में है हुगली नदी घाटी। ठीक है, इसका सही आंसर होगा सी नंबर दामोदर नदी घाटी। दामोदर नदी घाटी को भारत का रूर कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। भूरा कोयला किसे कहा जाता है? तो भूरा कोयला लिग्नाइट को कहा जाता है। दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है आपका, कौन सा कोयला सर्वोत्तम किस्म का होता है? तो एंथ्रेसाइट कोयला जो है सो सर्वोत्तम किस्म का होता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ है? ये तारापुर महाराष्ट्र में है। अगला पॉइंट है आपका, कलपक्कम परमाणु ऊर्जा केंद्र किस राज्य में है? तो कलपक्कम परमाणु ऊर्जा केंद्र तमिलनाडु में है। दोस्तों आप लोग भी आंसर देने का कोशिश कीजिए ताकि पता चले आपकी तैयारी कितनी अच्छी है। ठीक है, और रेलवे में बहुत बड़ी मात्रा में वैकेंसी आने वाली है, तो आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए तभी फायदा होगा। ठीक है, और तैयारी जोर शोर से कीजिए, रिजल्ट होगा ही। दूसरा प्रश्न है आपका, भारत के प्रथम विधि अधिकारी के रूप में किसे जाना जाता है? ए में है भारत का मुख्य न्यायाधीश को, बी में भारत के विधि अधिकारी को, सी में भारत के महान्यायवादी को और डी में है विधि सचिव को। तो इसका सही आंसर होगा महान्यायवादी को। ठीक है, यानी भारत के महान्यायवादी को। भारत के प्रथम विधि अधिकारी के रूप में किसे जाना जाता है? तो भारत के महान्यायवादी को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका पहला पॉइंट है, संविधान में किस पद का उल्लेख नहीं किया गया है? तो संविधान में उप प्रधानमंत्री का पद का उल्लेख नहीं किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आपका, लोकसभा के अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? तो लोकसभा सदस्य करता है। नेक्स्ट पॉइंट आपका, भारत के प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन बने थे? ये मोरारजी देसाई बने थे। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आपका, भारत के सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री बने थे। तो भारत के सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे। चलिए आगे बढ़ते हैं और तीसरे प्रश्न को देखते हैं। तीसरा प्रश्न है आपका, एक मिनट दोस्तों, साबुन की बुलबुले के अंदर के दाब होता है वायुमंडलीय दाब से अधिक, वायुमंडलीय दाब से कम, वायुमंडलीय दाब के बराबर या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, वायुमंडलीय दाब से अधिक। साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब क्या होता है? तो वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, ठीक है। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्यों? तो क्वथनांक अधिक होने के कारण प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है। नेक्स्ट प्रश्न है, पॉइंट है आपका, वर्षा के बूंदे गोलाकार होने का कारण क्या है? तो वर्षा की बूंदे जो है पृष्ठ तनाव के कारण गोलाकार होती है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर वे चिपक जाते हैं। आखिर क्यों चिपक जाते हैं? इसका कारण है कि दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगर आप लोग पीडीएफ से पढ़ना चाहते हैं तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, ठीक है, या टेलीग्राम पे BEST STUDY POINT सर्च करें और वहाँ आपको पीडीएफ मिल जाएगी। चौथा प्रश्न है आपका, प्रकाश की चाल को सबसे पहले किसने मापा था? आइंस्टीन ने, न्यूटन ने, रोमर ने या गैलीलियो ने? इसका सही आंसर होगा सी नंबर, रोमर ने। प्रकाश की चाल को सबसे पहले किसने मापा था? तो रोमर ने मापा था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं दोस्तों। सापेक्षिकता का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? ये आइंस्टीन द्वारा दिया गया था। दोस्तों मैं वही प्रश्न लाता हूँ जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में पूछा गया है और बार बार पूछा गया है। नेक्स्ट पॉइंट आपका, गति का सिद्धांत दिया था। गति का सिद्धांत किसने दिया था? तो न्यूटन ने दिया था। नेक्स्ट पॉइंट आपका, सबसे पहले किसने बताया कि पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है? ये गैलीलियो ने बताया था। नेक्स्ट पॉइंट आपका, भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है? ये नागार्जुन को कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका, नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? ए में है ऑप्शन है आपका बिहार, बी में है उत्तर प्रदेश, सी में है हिमाचल प्रदेश और डी में है मिजोरम। इसका सही आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो आप आंसर कीजिएगा हिमाचल प्रदेश, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं।
हिड़कल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये घाटप्रभा नदी पर है और कहाँ स्थित है? कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट आपका, दुलहस्ती परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये चिनाब नदी पर जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट आपका, उकाई परियोजना किस नदी पर है? तो ये ताप्ती नदी पर गुजरात में है। अगला पॉइंट है आपका, इडुक्की परियोजना ये पेरियार नदी पर है और कहाँ है? तो केरल में है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और छठे प्रश्न को देखते हैं हम लोग। किसने इक्तादारी प्रथा चलाई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने, बी में आपका ऑप्शन है इल्तुतमिश ने, और सी में गयासुद्दीन ऐबक ने, और डी में है जलालुद्दीन खिलजी ने। इसका सही आंसर होगा इल्तुतमिश ने। इक्तादारी प्रथा किसने चलाई थी? तो इल्तुतमिश ने चलाई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ पॉइंट देखते हैं। ठीक है, एक मिनट दोस्तों। गुलाम वंश के संस्थापक था, तो गुलाम वंश का संस्थापक आप लोग सभी को जानते हैं होंगे, अगर तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे तो कुतुबुद्दीन ऐबक थे। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, अढ़ाई दिन का झोपड़ा का निर्माण किसने किया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। अगला पॉइंट है आपका, खिलजी वंश के संस्थापक थे तो जलालुद्दीन खिलजी थे। अगला पॉइंट है आपका, कुतुब मीनार के कार्य को पूरा किसने किया था? तो इल्तुतमिश ने किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। सातवां प्रश्न है आपका, अम्ल का स्वाद कैसा होता है? खट्टा होता है, कड़वा होता है, मीठा होता है, या इनमें से कोई नहीं होता है? इसका सही आंसर होगा खट्टा होता है। ठीक है, अम्ल का स्वाद खट्टा होता है। ठीक है, चलिए कुछ पॉइंट देखते हैं। क्षार का स्वाद कैसा होता है? ये कड़वा होता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, अम्लीय विलयन का पीएच मान कितना होता है? तो अम्लीय का जो है सो सात से कम होता है, और क्षारीय अगर आपको पूछ दे कि क्षारीय विलयन का पीएच मान होता है तो ये सात से अधिक होता है, और उदासीन जो होता है वो सेवन होता है। ठीक है, अगर पूछ दे कि रक्त का पीएच मान तो सेवन पॉइंट फोर होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, आठवें प्रश्न को देखते हैं हम लोग। आठवां प्रश्न आपका, सभी मौसमी घटनाएं किस मंडल में घटित होती है? समताप मंडल, आयन मंडल, क्षोभ मंडल या बहिर्मंडल? तो सभी मौसमी घटनाएं जो घटती है वो क्षोभ मंडल में घटती है। ठीक है, क्योंकि क्षोभ मंडल ही सबसे निचली परत है। ठीक है, वायुमंडल के सबसे निचली परत कौन है? तो क्षोभ मंडल है। और सबसे ऊपरी परत बोला जाए, अंतिम परत बोला जाए तो बहिर्मंडल है।
अब कुछ पॉइंट देख लेते हैं। किस मंडल की मोटाई ग्रीष्म ऋतु में बढ़ जाती है? तो क्षोभ मंडल की मोटाई जो है तो ग्रीष्म ऋतु में बढ़ जाती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आपका, वायु अणु किस मंडल में उड़ते हैं? ये समताप मंडल में उड़ते हैं। अगला पॉइंट है आपका, वायुमंडलीय दाब मापा जाता है, ये बैरोमीटर से मापा जाता है। अगला पॉइंट है आपका, वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा कितनी होती है? ये 0 से 4% तक होती है। ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब कर लें।